जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आर विशाल और मैं अपने सीडीएस के सभी दोस्तों के बीच एक बार फिर से आज आ रहा हूं, क्योंकि लास्ट के 25 दिन, मतलब 20 दिन मैं कह सकता हूं, 20 दिन और इस वो मौसम जिस समय सुबह आपकी तबीयत ठीक लग रही, शाम को आप बीमार फील कर रहे हैं। इस, इस सड़े वाले मौसम में इतने हैक्टिक, मतलब कि आपका शेड्यूल भी बहुत हैक्टिक होगा वर्तमान समय में, क्या पढ़ें क्या छोड़ें, और उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है हमारा Maths. तो Maths में आपकी strategy क्या होगी, कैसे आप अपने आप को यहाँ पर Maths में अपना मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं, क्या होगा आपके लिए इम्पॉर्टेंट टिप्स क्या है, क्या ऐसा जादुई ट्रिक देने वाला हूँ जिससे आपका, आप इस बार अपना Maths के ज़रिए तो आप अपना नंबर छपवा ही देंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो आइए देखते हैं, सबसे पहली चीज़ क्या है, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स दो घंटा, सौ क्वेश्चन, सौ सवाल दो घंटा। यहीं से प्रश्न शुरू हो जाता है कि क्या हमें सौ सवाल करना है, तो तुरंत कट करो, सौ सवाल नहीं करना है। करना कितना है तो कुल में, अच्छा पहले पाना कितना है, तो वैसे तो ट्वेंटी परसेंट पासिंग मार्क्स है, लेकिन कितना पाना है जिससे पिछली मेरिट को ध्यान में रखकर, तो मैं कह दूं चालीस से पैंतालीस, चालीस से पचास में कह लूं। अगर मैं चालीस से पचास कह लूं तो पचास क्वेश्चन करना है। अगर एक्यूरेट पचास क्वेश्चन कर लेते हैं तो आपको कोई रोक नहीं पाएगा। और समझो कि लाखों में, लाखों में सिर्फ हजारों ऐसे हो पाते हैं जो हर सब्जेक्ट में ट्वेंटी परसेंट मार्क्स ऑब्टेन कर पा रहे हैं, ट्वेंटी परसेंट मार्क्स गेन कर पा रहे हैं। जबकि मैं आपको बता दूं, अभी इस बार का दो हज़ार चौबीस का पहला वाला जो अप्रैल में सीडीएस हुआ, अगर उस पेपर को आप देखें ढंग से, अनडाउटली बीस से पच्चीस क्वेश्चन थे ऐसे जो जान, जिसमें जान लग रही थी, लेकिन चालीस से पचास क्वेश्चन ऐसे थे जिनको इत्मीनान से केवल आपके पास थॉट प्रोसेस हो, मेंटल Maths का नॉलेज हो, डिजिटल सम जानते हो, तब भी आप उसको सॉल्व कर सकते थे। ऐसा कुछ मतलब कि ऐसा कुछ पहाड़ उठाने जैसा नहीं था। तो मेरे भाई अब आ जाओ अगली, अब चैप्टर का आपको ये बहुत बार बता चुका हूँ, चैप्टर वाइज वेटेज बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ से ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो आपको बोल्ड करके दिखाया भी गया है कि कौन-कौन से चैप्टर इंपॉर्टेंट, जैसे आपका नंबर सिस्टम है, आपका रेशियो प्रपोर्शन है, सारे इंपॉर्टेंट, लेकिन ये जो बल्क में आपको नंबर हमेशा देते चले आए हैं, ऐसे आपका मेंसुरेशन आप इस बार देख रहे होंगे आग लगा दिया था, अलजेब्रा क्वाड लगा लें अगर अलजेब्रा कोऑर्डिनेट तो दस बारह, यहाँ ट्रिगो की बात करें, ज्योमेट्री कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की बात करें, स्टैटिक्स की बात करें, तो ये वो पोर्शन है जहाँ पे जो बोल्ड वाला पोर्शन है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन बल्क में मिलते हैं, गुच्छे में आपको सवाल मिलते हैं। वो एक चैप्टर कंप्लीट कर देने से आपका बहुत हद तक काम निकल, निकल सकता है।
फिलहाल मैं आपको बताऊंगा कि कौन से चैप्टर पे आपको कैसे काम करना है। अब देखिए कितना मार्क्स सेफ है, कितना मार्क्स सेफ है, तो आप कहेंगे सर 20% तो क्वालिफाइंग है, तो कितना मार्क्स सेफ है? तो मैं कहता हूं अगर आप फाइनल सिलेक्शन की बात कर रहे हैं तो 50 से 60 की तरफ जाओ भाई, 50 से 60 की तरफ जाओ, और ये जाया जा सकता है बहुत इत्मीनान से। अब लोग 75 की बात भी करते हैं, 80 की बात करते हैं, सीधे ब्लफ करते हैं, उनको खुद बैठा दोगे तो मैं नहीं कहूँगा औकात हाथ में आ जाएगी। लेकिन मसला यह है कि आप 50 से 60 को टारगेट करोगे यार, मिनिमम 50-60 इसके बीच में ले आना है अपने मार्क्स को। और ये वो पोर्शन है जिसमें आप कर सकते हो। आप जानते हो कि यूपीएससी का जो जीएस है, उसका जो मतलब कि जो उसका ब्रॉडनेस है, उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए अगर आप इसमें 50 से 60 कर ले जाते हो तो फिर आप बहुत हद तक, बहुत हद तक सफलता की इबारत लिख चुके हो। अब, अब ये कैसे 50 से 60, आखिर ये 50 से 60 कैसे सिक्योर किया जा सकता है, इसकी क्या प्रॉपर प्लानिंग होगी, इसके लिए किन बातों पर ध्यान रखना है, क्या strategy बना के चलना है, कौन सी ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको बहुत अच्छे से जिस पर काम करना है, तो उसको मैं सिलसिलेवार तरीके से समझाता हूँ। कितना टाइम बचा है आज से देखें, अगर आज के डेट से देखें तो हमारे पास कुल कितना टाइम बचा है, तो आप कहेंगे सर सबसे बड़ी बात मात्र 20 दिन बचा हुआ है। क्या इस 20 दिन में कोई मिरेकल कर सकते हैं आप? कुछ हमारे लिए कर सकते हैं? मैं कह रहा हूं जिसको बेसिक मैथमेटिक्स आती हो, बेसिक मैथमेटिक्स कायदे से जोड़ घटाना, गुणा भाग, अलजेब्रिक फॉर्मूला, ट्रिग्नोमेट्री का बेसिक नॉलेज अगर आता हो, आज से मुझसे हाथ मिला लो, 50 क्वेश्चन आज से करा दूंगा, इसमें कोई शक नहीं है। अब किन बातों पर ध्यान रखना है, इस 20 दिन में सबसे बड़ा ब्रह्मास्त्र क्या है, क्या हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट अस्त्र है, किस strategy को फॉलो करना है। मैथमेटिक्स की बात मैं बेसिकली कर रहा हूं, 50 से 60 नंबर यहां ले आते ही आप सफलता की तरफ बढ़ चुके होंगे। तो ये क्या हमारा ब्रह्मास्त्र है दोस्तों? Practice, practice, practice. Practice में मॉक के साथ मॉक और पीवाईक्यू बेस्ड मॉक, जैसे हम लोग भी मॉक करा रहे हैं तो आपका जो मॉक हो टोटली पीवाईक्यू बेस्ड हो, जिससे कि आप उन प्रश्नों से हमें 100% दो दो हाथ करके एग्जाम में जाएं, जो प्रश्न आपके एग्जाम में, जैसे प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं, लगातार आते रहे हैं, उन प्रश्नों से आपका, आपको रूबरू होना बहुत इंपॉर्टेंट है, उन प्रश्नों से आपकी डील होनी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इन प्रश्नों के साथ आपने डील नहीं किया, पीवाई के, पीवाईक्यू के साथ डील नहीं किया और प्रॉपर इन 20 दिन में कम से कम 20 मॉक नहीं लगाया Maths का, तो आप ये मान के चलो कि आप फिर सफलता के लिए नहीं पढ़ रहे हो, आप खुद को पढ़ा रहे हो, घर वालों को पढ़ा रहे हो, फिर आप पढ़ नहीं रहे हो। नेक्स्ट बात क्या आती है दोस्तों, अब मॉक में आपको क्या देखना है, एक्यूरेसी, कौन से वो गलतियां हैं जो बहुत से लोग करते हैं, उस गलती को आपको हटाना है, और कौन से वो पोर्शन है जहां पे आपसे बार-बार गलती हो रही है, उस पोर्शन को आपको कट करना है, और आपको अपने अंदर क्या ले आनी है, एक्यूरेसी पर बहुत ध्यान देना है। नहीं आ रहा है तो तुक्का नहीं लगाना है, प्रश्नों के मोह से बचना है। अरे कह रहा हूँ फिर से कि 100 में करना तो 50 ही है, 50 तो यूं भी छोड़ देना है, तो किस बात का टेंशन। 2 घंटे में 50 से 55 सवाल बैठा के कर दीजिए, आपका काम बनने वाला है। नेक्स्ट क्या आ गया भैया, नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इन चीज़ों में क्या सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आपने इस पर डील नहीं करी है कमरे पर और आप सोचते हैं कि एग्जाम में जाके टाइम मैनेज हो जाएगा, हम इजी क्वेश्चन छांट ले जाएंगे, हम वहाँ कैसे बांटेंगे 2 घंटे को, हम कैसे एक बार पेपर से गो थ्रू होंगे कि पूरा पेपर हमने देखा और पहले प्रयास में हमने 25 से 30 क्वेश्चन सही सही निकाल लिया, फिर दूसरे प्रयास में हमने क्या किया, वो प्रश्न जो हार्ड लग रहे थे, जो बहुत हार्ड लग रहे थे, उसको हमने कैसे सिस्टम, मतलब कि उसको हमने कैसे सिस्टमेटाइज किया, कैसे हमने उसको पहचानने के लिए छोटे गोले बड़े गोले से पहचानने का प्रयास किया। तो ये वाली बात टाइम मैनेजमेंट ये आपको यहीं से करना है। पेपर स्टार्ट किया, मॉक देना शुरू किया 100 प्रश्नों का, आप एक बार पहले पहला पहली दौड़ लगाइए और पहला प्रयास हो कि कम से कम 25 से 30 सवाल खटाक से निकाल के रख दो, तो क्वालिफाइंग क्लियर हो गई, 25 से 30 क्वेश्चन निकल गया। अब ढूंढना है 25 क्वेश्चन, और जब आप पहला प्रयास कर रहे हो तो जो प्रश्न आपको लगे कि यार ये तो आता है लेकिन लंबा होगा, उस पर आप छोटा गोला मारो, और जो आता है यार ये क्या है समझे नहीं, बड़ा गोला मारो। तो जब आप सेकंड स्टेप में आओ, पेपर को फिर से शुरू करो, तो आप जो छोटे गोले वाले क्वेश्चन हैं उसको आप देखो, फिर से पूरा पेपर ना पढ़ना पड़े। तो ये एक strategy आपके अंदर रहे कि भाई पेपर को पहली बार जब हम उससे गो थ्रू हुए तो हमने ये भी पहचान लिया कि अगले प्रयास में किसके किसके साथ डील करना है और किसको किसको स्किप मार देना है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ आपके लिए है। अगला क्या है, इजी हार्ड। अब देखिए, मैं पूरे ईमानदारी पूरे जिम्मेदारी के साथ कह सकता हूं, अगर ये वाले पोर्शन को, वैसे तो टीचर को अपने बच्चे को हमेशा इजी की तरफ जाने के लिए नहीं कहना चाहिए, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, सामने पहाड़ है तो बगल से निकल चलो, अभी एग्जाम पास करना आपकी प्राथमिकता है। तो पचास पचास प्रश्न आपके इजी होते ही हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। पहले आप उन इजी प्रश्नों को छांट लीजिए, जो इजी है वाकई उनको निकाल के फिल्ट्रेट करके हटा लीजिए, फिर हार्ड की तरफ जाइए। पहले इजी प्रश्नों के साथ डील करिए, हार्ड प्रश्नों के साथ लड़ते समय आपका, आपका मोरल गिर सकता है। चार पांच सवाल नहीं आया तो एग्जाम का प्रेशर और उस सवाल का प्रेशर आपका, आपको डाउन कर सकता है, आपको लो कर सकता है। तो पहले इजी प्रश्नों से गो थ्रू होइए, फटाफट फटाफट निकालते चले जाइए। नेक्स्ट कौन सी बात है भाई, नेक्स्ट कौन सी बात है, कौन सी ऐसी चीज है इस बीस दिन में सब कुछ भूल जाइए मेरे भाई। इस स्पेस को बहुत अच्छे से, मोबाइल फ़ोन का यूज सिर्फ और सिर्फ पढ़ने, बगल में मोबाइल रख के मत पढ़ो। कई लोग करते हैं जिस टेबल बैठते हैं उसके बगल मोबाइल, अरे बहुत डिस्ट्रैक्शन होता है भाई। मैंने, मैं कह रहा हूँ ना कि मैं यूपीएससी के उन बंदों के साथ भी हमेशा टच में हूँ जो इस बार भी मेंस लिखने जा रहे हैं, और मतलब उनकी ये प्लानिंग है, उनको ये लगता है कि मोबाइल अगर हमें, अ, रख, बगल में रखते तब भी डिस्ट्रैक्ट होते। मोबाइल स्विच ऑफ मोड में करो, रखो, हाँ कोई फ़ोन आएगा देख लेंगे हम, और इस समय बहुत फ़ोन से बचिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है फ़ोन से एकदम दूरी बनाइए। फ़ोन का यूज पढ़ने के लिए करिए, फ़ोन का यूज किसके लिए करिए, पढ़ने के लिए करिए। कैसे करिए, जो टॉपिक पढ़ना डाउनलोड करिए, फ़ोन को फ्लाइट मोड में डालिए तब पढ़िए, क्योंकि नोटिफिकेशन आपको बहुत डिस्ट्रैक्ट करेगा। इसलिए जो टॉपिक पढ़ना है उसको डाउनलोड करके इत्मीनान से पढ़िए मेरे भाई, हाथ जोड़ के बोल रहा हूँ। अगली बात क्या है, रिलेटिव, कोई दोस्त नहीं, कोई रिश्तेदार नहीं, कहीं कोई शादी विवाह नहीं, मतलब कोई फंक्शन नहीं, कोई बर्थडे नहीं। प्लीज़ इस बीस दिन में आपको इन चीज़ों से बचना है। फ्रेंड्स, ये जय वीरू से बच जाइए। कटरा चलो, मतलब कहते हैं चलो मार्केट चलते हैं, चलो कॉफ़ी पी के आते हैं, चलो चाय सुट्टा बाहर चलते हैं, बिल्कुल नहीं। आपको इस समय किसी के साथ, हाँ आपने खूब पढ़ लिया है पंद्रह घंटा, थोड़ा सा गॉसिप करने का मन कर रहा है तो आप बिल्कुल, लेकिन ब-, बाह-, बाहर जाने से बचिए। क्यों, आपको पता है बाहर जाके आप थकते नहीं हैं। इस बीस दिन में एग्जाम के दौरान कोई ऐसी बात, आप बाहर गए, एक रिक्शे वाले ने आपको पानी का छींटा मार दिया, आपने तो गरिया दिया, उसने भी आपको गरिया दिया। समझिए इस बात को, ये साइकोलॉजी है। आपका दो घंटा बर्बाद हो जाएगा कि उस आदमी ने मुझे गरिया दिया। तो प्लीज़ फ्रेंड्स के साथ जो डीलिंग हो, जो गॉसिप हो, बहुत थकान के बाद वो कमरे पे हो और बड़ी हंसी मजाक की बात हो, बड़ी प्यार वाली बात हो, पढ़ाई लिखाई से थोड़ी सी दूर हट करके, हाँ मतलब टॉपिक से थोड़ा दूर हट कर, बहुत हॉट टॉक किसी से नहीं करना है। और ये तो आज का जहर है, आज कुछ दिन के बाद, कुछ दिन के बाद पेपर में ऐड आएगा, दीवारों पे जैसे आज लिखा जाता है हकीम फलाने से मिलें, वैसे कुछ दिन के बाद दीवारों पर चारों तरफ ऐड होगा, अपने बच्चे को रील देखना छुड़ाएं, मिलें हकीम फलाने से मंगलवार को। अपने बच्चों को शॉर्ट से मुक्ति दिलाएं, मिलें फ-, डॉक्टर फलाने से बुधवार को। मेला लगेगा ऐसे गार्जियंस का अपने बच्चों को रील और शॉर्ट्स छुड़वाने के लिए। तो वर्तमान में आप इन चीज़ों से बचें, बिल्कुल ही दूर रह कर के तैयारी करें। मुझे पता है कि आप बहुत अच्छा करने वाले हैं। जैसे नंबर सिस्टम हो गया, ट्रिग्नोमेट्री हो गया, मेंसुरेशन फार्मूला बेस्ड चैप्टर वो हो गया, इन चैप्टर्स को दो तीन बार लगा लें।
जितना मतलब कि जितना ज़्यादा लगा सकते उतना लगा लें। और जैसे आपका percentage, profit loss, mixture alligation, interest, इन चैप्टर्स को अगर आपने एक बार लगाया तो एक बार फिर से पी वाई क्यू लगा लें, मतलब सारे चैप्टर का पी वाई क्यू लगा लें और जो इंपॉर्टेंट चैप्टर उसको एक बार देख लें, वो टॉपिक ज़रूर देख लें कि कहाँ पर आप मिस करते हैं, किन प्रश्नों पे आपका हाथ रुक रहा है। अब मॉक देते समय इस बात को ज़रूर देखें कि कौन से ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपको अभी भी रोक रहे हैं। सही है, और मुझे उम्मीद है कि आपका पेपर अच्छा होगा। पेपर तक मैं लगातार आपके बीच में बना हूँ, कंटिन्यू हमारी आपकी मुलाकात होती रही। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, दोस्तों तक शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारी बात पहुंचाएं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप हमारी आवाज़ बने, क्योंकि हम वही बताते हैं जो आपके लिए सबसे अधिक लाभकारी होता है। जय हिंद प्यारे भाइयों, अपना और अपनों का ध्यान रखते हुए, अपना और अपनों का ख्याल रखते हुए झोंक दीजिए अपने आप को इस समय, क्योंकि अब हवाएं ही करेंगी रोशनी का फैसला। जिस दिए में जान होगी वो दिया रह जाएगा। जय हिंद।